Jai Hind dosto, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस video में मैं आपके लिए बताऊंगा छः एआरओ की भर्ती एक साथ। तो कौन-कौन सी ये छः एआरओ हैं, कौन-कौन से स्टेट्स के ये एआरओ हैं जिन्होंने भर्तियों के लिए निकाला है, और इन एआरओ के अंडर में कितने डिस्ट्रिक्ट्स आती हैं, और यहाँ पर कौन से पद के लिए भर्ती निकली हुई है, मतलब किस पोस्ट के लिए। आप सभी को पता है कि आर्मी में अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग भर्ती निकलती है, जैसे कि दोस्तों क्लर्क्स, Tradesman, ठीक है, जीडी, इस तरह से दोस्तों बहुत सारे पद ऐसे होते हैं आर्मी में जिनमें वैकेंसीज निकलती हैं। तो आज दोस्तों किसी एक पोस्ट के लिए जो भर्ती निकली है, और ये जो भर्ती है दोस्तों वो छः एआरओ के लिए एक साथ निकली है, ठीक है। तो कौन-कौन से एआरओ के लिए भर्ती निकली है दोस्तों, ये भर्ती कब से कब तक होनी है, इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से कब तक होने हैं, किस पोस्ट के लिए भर्ती है, और दोस्तों इस पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करने को आपकी जो एजुकेशन, एज लिमिट और जो भी दोस्तों रिक्वायरमेंट है वो पूरी की पूरी मैं आपको इस video में बताने वाला हूं। लेकिन दोस्तों video शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट होगी कि आपने अभी तक अगर हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे channel को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली video की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की video. तो सबसे पहले तो आप देख लीजिए दोस्तों, हम हैं इस समय indian army की ऑफिशियल वेबसाइट पर www.joinindianarmy.nic.in। तो दोस्तों यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं लेटेस्ट रैली जेसीओज OR। यहाँ पर दोस्तों जो हम आज भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं उसमें हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर छः एआरओ की भर्ती मैंने आपको बताई थी। सबसे पहले मैं आपको एआरओ बता देता हूँ। तो ARO Jabalpur, ARO Gwalior, ARO Mhow, ARO Raipur और दोस्तों आपका यहाँ पर एआरओ गोपालपुर, ठीक है। ये पांच एआरओ की जो है वो दोस्तों भर्ती हम आपके लिए बताने वाले हैं, ठीक है। सॉरी मैंने छः एआरओ बोल दिए थे, यहाँ पर दोस्तों पांच एआरओ की भर्ती निकली हुई है। अब ये जो नोटिफिकेशंस हैं इनको मैं एक एक करके सभी नोटिफिकेशन के लिए दोस्तों डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैंने इसको डाउनलोड कर लिया, उसके बाद में ये आपके सामने दोस्तों पूरी की पूरी नोटिफिकेशन जो है मैं डाउनलोड करने वाला हूँ। ये देखिए दोस्तों हमने पाँच की पाँच जो नोटिफिकेशंस हैं इनके लिए हमने डाउनलोड कर लिया है। अब इनको मैं जूम कर लेता हूँ और इस भर्ती से रिलेटेड जो भी जानकारी है वो हम आपको देंगे अभी, ठीक है। तो दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपको ये video पसंद आए तो video ko like करना और हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो भर्ती है वो दोस्तों भर्ती है दोस्तों यहाँ पे एआरओ जबलपुर की तरफ से। ये वाली जो भर्ती है दोस्तों ये है एआरओ महू की तरफ से, ठीक है। उसके बाद में ये जो भर्ती है दोस्तों ये है एआरओ आपका, मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ दोस्तों। सबसे पहले ARO Jabalpur, ARO Gwalior, ARO Mhow, ARO Raipur और एआरओ गोपालपुर, ये पांच एआरओ की भर्ती निकली हुई है। सभी की नोटिफिकेशन मैंने आपके लिए दोस्तों बता दी है। सभी की जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट है दोस्तों वो है आपकी 24 जनवरी से 5 मार्च 2021 और ये जो भर्ती है दोस्तों वो पूरी भर्ती 30 मार्च 2021 से स्टार्ट होनी है, ठीक है। अब ये भर्ती कहाँ पर होनी है दोस्तों वो मैं आपके लिए बता दूं। सबसे पहले तो आप देख सकते हैं कि ये जो भर्तियां हैं दोस्तों मध्य प्रदेश की तीनों भर्ती एक ही जगह पर होंगी आपकी। ये जो भर्ती है दोस्तों वो है कुशाभाऊ ठाकरे स्टेडियम देवास मध्य प्रदेश में, ठीक है। तीनों की दोस्तों जो लोकेशन है वो सेम लोकेशन दी हुई है। और उसके बाद में जो ये दो एआरओ बचे जिनकी भर्ती दोस्तों इनकी भी देवास में ही है। और चौथा एआरओ जो गोपालपुर वाला है दोस्तों, इस गोपालपुर की जो एआरओ की भर्ती है दोस्तों वो होगी आपकी, यहाँ पर एग्जैक्ट डेट और जो लोकेशन है वो अभी तक नहीं दी गई है, तो जैसे ही लोकेशन आएगी आपको बता दिया जाएगा। तो अब हम दोस्तों आपको बता दें कि ये जो भर्ती है दोस्तों इसकी सिपाही डी फार्मा की भर्ती निकलने वाली है, ठीक है। तो सिपाही डी फार्मा की भर्ती निकली है, 19 से 25 साल तक आपकी एज लिमिट है। 1 अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे से 1 अक्टूबर 2001 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। हाइट आपकी 167 सेंटीमीटर, वेट आपका 50 केजी और चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर होना चाहिए। क्लास इंटरमीडिएट पास होने चाहिए और दोस्तों आपके पास में qualified in D pharma with minimum 50% marks, आपके लिए डी फार्मा पास होना चाहिए 50% मार्क्स के साथ में। पूरी की पूरी दोस्तों ये जो भर्ती हैं सभी की सभी भर्ती डी फार्मा की निकली हुई हैं। तो इसके लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एज लिमिट, ये सभी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अभी हम बता देते हैं दोस्तों कि इसमें जो कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के यहाँ पर जो भर्ती देख सकते हैं, ठीक है। तो zonal recruiting office Madhya Pradesh and Chhattisgarh ने ये भर्ती निकाली हुई है दोस्तों। और इस भर्ती में दोस्तों मध्य प्रदेश के जो हैं वो army recruitment rally for sepoy D pharma category will be held for eligible male candidates of all districts of Madhya Pradesh and Chhattisgarh. तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और ये जो है दोस्तों ये उड़ीसा की भर्ती है, ठीक है। यहाँ पे तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, इन तीनों की भर्ती दोस्तों एक साथ निकली हुई है। हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं जो उड़ीसा वाली भर्ती है दोस्तों इसका भी जो लोकेशन है वो सेम है, sepoy D pharma category at Kushabhau Thakre stadium Dewas, ठीक है। सभी भर्ती दोस्तों 20 मार्च 2021 से 30 मार्च 2021 के बीच में चलेंगी। 24 जनवरी से 5 मार्च तक इनकी दोस्तों जो है वो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट है। तो सब ये जो पांचों एआरओ की भर्ती है एक ही जगह पर होनी है दोस्तों, कुशाभाऊ ठाकरे स्टेडियम देवास में, भोपाल सॉरी आप उड़ीसा, छत्तीसगढ़ या फिर दोस्तों आप मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। तो ये वीडियो दोस्तों इतनी थी बस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको कुछ शक या सवाल हो तो हमसे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो फिनिश करने से पहले आपको इस भर्ती की जो फिजिकल डिटेल है वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। यहाँ पर 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, बीम होंगे, नाइन फीट डिच होगी, जिगजैग बैलेंस होगी। 1.6 किलोमीटर की रनिंग अगर आप 5 मिनट 30 सेकंड में पास करते हैं तो आपको 60 मार्क्स और 5 मिनट 31 सेकंड से 5 मिनट 45 सेकंड के बीच में पास करते हैं तो आपको 48 मार्क्स दिए जाएंगे। 10 बीम लगाएंगे तो आपको 40 मार्क्स, 9 बीम लगाते हैं तो 33, 8 बीम लगाएंगे तो 27, 7 में 21 और अगर आप 6 बीम्स लगाते हैं तो आपको 16 मार्क्स दिए जाएंगे। 9 फीट डिच और जिगजैग बैलेंस के लिए आपको कोई भी मार्क नहीं दिया जाएगा। तो ये है आपका फिजिकल मेजरमेंट जो भी आपका फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा, जिसको हम पीएफटी बोलते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को सब्स-, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।